यूपी के Bulandshahr जनपद की ककोड़ थाना पुलिस और स्वाट टीम की पच्चीस हजार रुपए के इनामी बदमाश फरमान से उस समय मुठभेड़ हो गई जब वह बाइक पर सवार होकर ककोड़ क्षेत्र में किसी वारदात को अंजाम देने जा रहा था। आपको बता दें, Bulandshahr के एसीपी क्राइम राकेश मिश्रा ने बताया कि मुठभेड़ के दौरान पैर में गोली लगने से शातिर बदमाश फरमान घायल हो गया है, जिसके कब्जे से तीन हजार की नकदी, बाइक, अवैध तमंचा, कारतूस आदि बरामद किए गए हैं। बता दें, शकीरा फरमान किसानों के खेतों में लगे ट्यूबवेल से मोटर चोरी करने की वारदात को अंजाम देने जा रहा था। आइए दिखाते हैं इस पर आपको हमारे संवाददाता प्रदीप पंडित की रिपोर्ट।
आज रात में थाना ककोड़ क्षेत्र में बदमाशों से संबंधित एक सूचना मिलने पर थाना ककोड़ की पुलिस और जनपद Bulandshahr की स्वाट टीम द्वारा चेकिंग अभियान चलाया जा रहा था, जिसमें चेकिंग के दौरान एरो सिटी के आसपास जो हमारी चेकिंग टीमें थीं, तो चेकिंग के दौरान एक मोटरसाइकिल सवार व्यक्ति दिखाई दिया तो उसको चेक करने का इशारा किया गया तो अपने आप को चेक करवाने की जगह उसने बाइक काफ़ी तेज़ दौड़ा दी और उसके बाद पुलिस के ऊपर पुलिस पार्टी के ऊपर फायर कर दिया। और इसलिए वहाँ जो चेकिंग टीम थी हमारी पुलिस पार्टी, उसने सेल्फ डिफेंस में फायर किया और इस दौरान एक एनकाउंटर हुआ जिसमें वो जो व्यक्ति है मोटरसाइकिल सवार, वो घायल हुआ है, उसको अस्पताल पहुँचा दिया गया है और उसकी तस्दीक फरमान नामक व्यक्ति के रूप में हुई है, जो जनपद Bulandshahr से पच्चीस हज़ार का इनामी अपराधी है, एक शातिर चोर है जिसने कई चोरियों को अंजाम दिया है और जनपद Bulandshahr के ककोड़, सिकंदराबाद और अन्य थानों से भी वो वांटेड था। और जून 2023 में एक घटना हुई थी जिसमें करीब 15 से ज़्यादा ही मोटर चोरी हुए थे, जिसमें मुकदमा लिखा गया था। दो लोग जुडिशियल कस्टडी में भेजे गए थे मुकदमा लिख के, उसमें ये मौके से फरार हो गया था ये व्यक्ति। और आज इस तरह की घटना में ये पकड़ा गया है और इसके कब्जे से वो मोटरसाइकिल है जिसकी तस्दीक की जा रही है, एक तमंचा, कुछ कारतूस, कुछ पैसे और जो चोरी का सामान है वो मिला है। इसका जो आपराधिक इतिहास है वो दो दर्जन से ज़्यादा ही मुकदमे अभी तक पता चले हैं और आपराधिक इतिहास का पता लगाया जा रहा है। और जो लीगल एक्शन है, अग्रिम विधिक कार्यवाही, वो थाना ककोड़ द्वारा की जा रही है।